दोस्तो हिम गार्ड एलेक्टोनिक्स में आपका एक वार फिर से बहुत वह स्वागत है आज हम दोस्तो आपको फुल डिटेल बताने जा रहे हैं 10 किलो के कांटे की जो ABS बोडी में है और इसके साथ 20 किलो का कांटा जो स्टील बोडी में है तो पहले हम ओन करते हैं ABS बोडी में जो 10 केजी का है दोस्तो इसकी डवल डिस्प्ले है मतलब आगे भी है और बैक साइड भी है और कपैस्टी इसकी 10 केजी एकूरेसी 1 ग्राम है और मिनिमम इस पे हम 20 ग्राम तक बजन कर सकते हैं और मैकसिमम 10 केजी तक अब हम इस पे रखेंगे 200 ग्राम का बटा और चेक करेंगे रखिए और यह पूरा 200 ग्राम दिखा रहा है अब हम बात करेंगे स्टील के कांटे की इसको और करते हैं एक वार इसकी मैकसिमम कपैस्टी है 20 किलो दोस्तों और मिनीमम इस पे हम 40 ग्राम देख सकते हैं और और एकॉरिसी है 2 ग्राम अब इस पे भी हम 200 ग्राम का बजन रखेंगे और यह भी बिल्कुल इकूरेटली दिखा रहा है आप हम दोनों कांटे में पे बारी बारी पाँच किलो का बजन रखेंगे तो दोस्तो जे पूरा पांच किलो दिखा रहा है पांच किलो बजन को जे दोस्तो दो ग्राम इसकी एकुरेसी होती है तो कई बार पांच किलो को जे पांच किलो दो ग्राम भी दिखा देता है अगर थोड़ा सावी उपर डास्ट इसके जमा हो जाए इसी तरह से अब हम प्लास्टिक बोडी में और दोस्तों पांच किलो बजन को पूरा जे पांच किलो दिखा रहा है दोस्तों ABS बोडी में 10 किलो का कांटा विद पासिंग 32 रुपे का है जे SS बोडी में 20 किलो का कांटा इंकल्यूडिंग GST स्टेंपिंग फीस 35 रुपे का है और एक साल की इसकी दोनों की वरंटी है